तो आज हम बाइयों के बात करने के लिए यहाँ इकट्ठा हुए हैं और बाइयों की क्या बात करनी है? तो बाइयों की बात करनी है कि जैसे पीढ़ी पीढ़ी से हम लोग देखते आए हैं कि हम औरतों की कुछ न कुछ समस्या रही है। अब वो समस्या में बहुत सारे समस्या हो सकता है, लेकिन हम अपने बारे में पहले जानें। आज हम अपने बारे में बात करने के लिए यहाँ इकट्ठा हुए हैं। ये गांव का नाम है बिसाली और ये फलिया का नाम है जिरी मोहल्ला, जिरी मोहल्ला। तो आज हम क्यों इकट्ठा हुए हैं? इसलिए कि हमको अपनी बात करनी है। अपनी बात क्या करनी है? अपनी स्वास्थ्य की बात करनी है, अपनी समस्या की बात करनी है, अपन औरतों की बात करनी है। अपन औरतों की बात मतलब हम औरतें, आज तो हमको सब यही कहते हैं ना, औरत है ये लोग, है ना, इनका काम है घर में काम करना, है ना, इनका काम है बच्चे करना, है ना। तो इसके पीछे की इतिहास में हमको जाके पता करना है कि आज हमारी औरतों की स्थिति क्यों ऐसी हुई है। तो इतिहास में बात करने में हम ये बात करेंगे कि बहुत साल पहले, बहुत साल मतलब दो लाख दो लाख साल पहले जब मानव समाज मानव समाज शिकार करके खाता था। क्या करके खाता था? शिकार करके जंगल में जाता था और मांस, कोई भी जानवर, कोई भी जीव, उस समय ऐसी खेती जैसी, अनाज जैसी कोई बातें नहीं थी। तो जब शिकार करते थे तो उस समय तो आज जैसे हम एक खड़े हुए हैं ना दो पैर से, ऐसे भी नहीं थे। वो बंदर कैसे चलता है, बस वैसे थे, चार पैर में चलते थे, दो हाथ आगे के और दो पैर। तो शिकार भी कैसे करते थे? अब ये तीन चीज झुकी हुई है, हाथ भी इधर झुकी हुई है, पैर भी इधर झुकी हुई है, और एक हाथ से कितना शिकार कर लेगा, क्योंकि कमर सीधा था ही नहीं। तो दो लाख वर्ष पूर्व, माने दो लाख साल पहले जब मानव जो है शिकार करके जीता था, तब सारे औरतें और आदमी में कोई फर्क नहीं था। सब एक साथ शिकार करने जाते और एक साथ शिकार करके लाते और बांट के खा लेते। रखने का कोई कालम था ही नहीं, रखने की कोई बात थी, मांस को रखेंगे सड़ जाएगा ना। तो इसलिए वैसी स्थिति थी। उस समय आग भी नहीं था। आज तो अपन वारू चूल्हा धोपाड़ते वारू बनाइन सेकिन वारू सेक जाए कड़कड़ ऐसा करिन, ऐसे करके खाते है कि नहीं। तो उस समय तो बेचारे कच्चा मांस को ही खा के जीते थे, वो एक जमाना था। उसी जमाने से लेके आज तक जो हमारे मानव समाज की जो प्रगति हुई है, उसके बहुत सारे स्टेप है, उसके बहुत सारे पड़ाव है। पड़ाव ये कि दो लाख वर्ष वर्ष साल पहले तो ये शिकार करके खाते थे, लेकिन धीरे धीरे क्या हुआ कि समय बीतते गया और वो सीधा खड़े होने लगे, दो पैर के बल पे, है ना? तो दो पैर के बल पे जब खड़े होने लगे तो उसका एक परिवर्तन आया, समझ लो, उस इंसान में। और परिवर्तन आया तो उनके दो हाथ फ्री हुए, दो हाथ फ्री हुए और उसमें मुख्य तरह, मुख्य तौर से और एक परिवर्तन आया वो अंगूठे का। ये जो अंगूठा है ना, पहले ऐसा ही था, ऐसा। तो शिकार भी आ, कोई भी औजार पकड़ते उस समय तो औजार नहीं था, पत्थर का बनाते थे और पत्थर के शिकार करके मारते थे जानवर को, पत्थर के शिकार से। लेकिन जब ये अंगूठा ऐसे मुड़ गया, मतलब अपन क्या हो गया, मुट्ठी बांध लिया ऐसा। जब कोई चीज को ऐसे पकड़ते हैं तो अच्छी पकड़ आ जाती है कि नहीं, ऐसा पकड़ बन गया, ऐसे पकड़ बन गया। तो तब ऐसे जब पकड़ बन गया, वो कब की बात है? वो है पाषाण काल। वो पहले जो मैं बताई दो लाख वर्ष पूर्व, वो है पूर्व पाषाण काल। और जब ये परिवर्तन आया, आदमी सीधा खड़े होने लगे, हाथ का जो बनावट है वो थोड़ी सी अंगूठा मुड़ गई और पकड़ अच्छी बन गई किसी चीज को, वो है एक लाख साल पहले। तो जब वो खड़े हो गए और दोनों हाथ उनके फ्री हो गए तो अच्छे से शिकार करने लगे, ठीक है, अच्छे से शिकार करने लगे तो अच्छे से खाने भी लगे, है ना। उस समय जानवर बहुत था। आज जैसे अगर कहते ना कि जानवर कम है जंगल में, तो मनुष्य बढ़ गया ना। मनुष्य की आज जितनी जनसंख्या है उतनी जनसंख्या शायद उस जमाने में जानवर की रही, और अभी जिस जनसंख्या में जानवर है उसी जनसंख्या में उस समय मानव रहे। तो फर्क पड़ गया ना, मानव बढ़ते ही गया। तो जब पाषाण काल, पत्थर युग बोलते हैं उसको, पाषाण माने पत्थर, है ना, पत्थर युग आया तो पत्थर युग का, पत्थर युग में इन लोगों ने पत्थर के औजार बनाए शिकार करने के लिए, मारने के लिए जानवर को, तो उसी लिए उसको पाषाण युग कहते हैं, पत्थर युग कहते हैं। तो उस समय खेती जैसी कोई चीज़ नहीं थी, कोई फसल नहीं थी, कोई अनाज नहीं थी, कुछ भी नहीं थी, तो शिकार ही उनकी ज़िंदगी थी। फिर धीरे धीरे क्या होगा कि जैसे शिकार में जा रहे हैं तो उस समय तो आदमी औरत साथ में ही जाते थे, बच्चे भी साथ में, और उसी समय मानव की संख्या, इंसानों की संख्या कम थी, जैसे मैंने बताया। तो मानव संख्या को बढ़ाना जरूरी था क्योंकि जानवर ज़्यादा थे, इंसान कम था, तो इसलिए बच्चे को बचाना जरूरी था। अब बच्चे को देख रेख नहीं करेंगे, ठीक से पालेंगे नहीं तो, तो मर जाएगा ना। उसी समय उनकी उम्र कितनी होती थी? तीस बत्तीस साल, अट्ठाईस उनतीस साल, है ना। अभी तो आदमी साठ साठ साल जीता है, दवाई खा खा के सत्तर साल तक भी जीता है, है ना। तो ऐसी नहीं थी पहले। पहले थी कि भाई दवाई नहीं, दारू नहीं, कुछ नहीं, तो इंसान मर जाता था, तो उसको बचाना भी जरूरी था। तो मानव ही उनकी संपत्ति थी, मानव ही उनकी पूंजी थी। उनकी संख्या जितनी बढ़ेगी तो उतना ज़्यादा आसानी से वो शिकार कर पाएंगे, ऐसा था। तो मानव को बचाना जरूरी था। अब चूंकि वो दो पैर पे खड़े हो चुके तो कमर कैसा हो गया? सीधा हो गया। पहले कमर कैसा था? ऐसा झुका हुआ था। अभी भी आप देखते हैं ना, जानवर की डिलीवरी में कोई दिक्कत होती है क्या? नहीं होती। कुत्ते, बिल्ली, गाय, ढोर, भैंस, आराम से उनकी डिलीवरी होती है है ना? क्योंकि उनका कमर ठीक हिसाब से है। अभी हम लोग खड़े हो गए, मानव खड़े हो गया तो कमर सीधी हो गई। तो हमारे जो ये हिस्सा है पेल्विक, कमर का हिस्सा, वो सिकुड़ गया। पहले चौड़ा था, खड़े होने से सिकुड़ गया। सिकुड़ गया तो क्या हुआ कि बच्चे का जन्म होना कठिन हो गया। पहले झुक, झुका हुआ हिसाब में रहते थे, चार पैर में चलते थे, तभी वो मुश्किलात नहीं थी। लेकिन जैसे ही वो मानव का एक तरह से विकास हुआ, क्रमिक विकास बोलते हैं इसको, एक के बाद एक विकास होना को क्रमिक विकास कहते हैं, है ना? कि एक स्थिति से दूसरी स्थिति में जाना को क्रमिक विकास कहते हैं, ठीक है ना? तो तब जन्म, बच्चे का जन्म मुश्किल हो गया। तब इन लोगों ने सोचा कि यार हमारी जनसंख्या तो वैसे ही कम है, तो हमारी जनसंख्या नहीं बढ़ेगी तो आ, हम जो है शिकार कैसे करेंगे, जिएंगे कैसे? तो इसलिए जो लोग औरतें गर्भवती हो जाती थी, प्रेग्नेंट हो जाती थी, उनको कहते थे कि भाई वो सही बात है, अगर कोई औरत प्रेग्नेंट है तो वो शिकार करने जाएगी तो मुश्किल होगा कि दौड़ नहीं पाएगी, चल नहीं पाएगी। तो इन लोगों ने, और मानव को बचाना, मानव बच्चा को बचाना भी जरूरी, तो उनको इन लोगों ने ये किया कि कि वो जो है एक जगह रहे, घर तो था नहीं। आज जैसे अपने सबके घर है ना, अपने घर बना के रहते हैं, इवन if अपन जानवर को भी घर पे ही रखते हैं, पानी नहीं गिरना चाहिए, बरसात नहीं लगनी चाहिए। पहले कहाँ घर था? कहीं पत्थर की गुफा होती थी, तो कहीं झाड़का का ऐसा झाझा होता था जानवर से बचने के लिए, ऐसे जगह पे वो रहते थे, है ना? तो आदमी और औरत में कोई फर्क नहीं था, और कौन सा आदमी किसका औरत, कोई ऐसा भी नहीं था। ये तो बाद में सब हुआ, मैं बताऊंगी एक एक के बाद, है ना? तो मानव बच्चा को बचाना जरूरी था, तो उसको एक जगह रखने लगे। अभी वो एक जगह जब औरत है बच्चे को जन्म देने के लिए और बच्चे को बड़ा करने के लिए, ठीक है, तब तब जो है आ, वो औरतें जो है सब समय क्या है, कुछ न कुछ करते रहने की आदत है, ठीक है ना? वो इसको प्रोडक्टिव कहते हैं, उन्नत औरतें मतलब उन्नत करने वाली, कोई भी चीज़ को उगाने वाली, कोई भी चीज़ को बचाने वाली, कोई भी चीज़ को सबके मिलके सबके लिए सोचने वाली, है ना, ऐसी बात है। तो उन लोग जब घर में रहते थे और बाकी लोग जब शिकार में जाते थे, तो जब घर में रहते थे तब वो क्या करते थे? वो ये करते थे कि बीजों का, कि भाई ये सब आज जिसको हम बीज कह रहे हैं ना, जिसको हम फसल कह रहे हैं, वो फसल एक तरह से जंगल का घास ही है, घास का ही बीज है। ये तो हम औरतों ने, हमारे औरत के पुराने पीढ़ी पीढ़ी ने खोज के रखा था, उसको चख के भी रखा था, टेस्ट करके भी रखा था, कौन सा अनाज, अभी अनाज कहते हैं, उस समय बीज ही था, तो कौन सा अनाज खाने लायक है, कौन से अनाज खाने लायक नहीं है, ऐसा छांट के वो रखा करती थी। जंगल से ले आती, छांटती, परखती, उसको प्रयोग करती, कहीं पे डाल के देखती कि उगता है कि नहीं, पकता है कि नहीं, ऐसा सब और करके उसको वो बचाते रहती थी। तो जो ये बीज है, जिसको आप फसल कह रहे हो आज, जिसको हम आज अनाज कह रहे हैं, उसका खोजने वाला कौन है? हाँ, ये बात कौन है?
औरतें हैं।
औरतें हैं। ये हमारा इतिहास है, है ना। तो बीजों को किसने लाया? औरतों ने लाया है। तो तब क्या हो गया, चलो बीज तो अब औरतों ने खोज ली, फिर क्या हो गया, धीरे धीरे हम जैसे एक लाख साल पहले की बात कर रहे थे, पत्थर के औजार बना के जब शिकार करके जीते थे, फिर उसके बाद क्या हो गया, धीरे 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 और परिवर्तन आया, है ना। एक स्थान, एक स्थिति से दूसरी स्थिति में जाना, दूसरी स्थिति से तीसरी, ऐसे कितने ही हजार स्थिति अपनी गुजरी, जब जाके आज हम एकदम राजशाही की तरह जी रहे हैं। बारिश आता है तो घर के अंदर चले जाते हैं, धूप लगता है तो छांव में बैठ जाते हैं, पंखा चला लेते हैं, बहुत कुछ करते कि नहीं करते? करते हैं कि नहीं बताओ? किसके किसके घर पंखा है बताओ? हाँ, सबके घर है ना? तुम्हारे घर है?
हाँ।
है?
है।
हाँ, ये बात। तो अभी हम कैसे रहते हैं? राजा जैसे रहते हैं, ठीक है ना। तो फिर क्या हो गया कि अभी बीस का चुनाव तो हो गया, औरतों ने इकट्ठा कर ली। फिर धीरे धीरे क्या हो गया कि उस समय अलग अलग ग्रुप हुआ करता था, ऐसी एक साथ ऐसी जनता नहीं थी, अलग अलग समूह था, अलग अलग समूह एक दूसरे से लड़ाई भी करते थे। भाई लड़ाई तो मानव की प्रवृत्ति भी है, है ना। मानव तो लड़ते ही रहता है, लड़ लड़ के तो आगे बढ़ा है, है ना। अरे तू अतरा कमाए, मैं तो तारा से ज्यादा कमाई दिखाड़ू, है कि नहीं? ऐसा है कि नहीं बात? छे हाँ, तो ये वाली बात है। तो ऐसे करते करते क्या हो गया कि पच्चीस हजार, है ना, कितना, बीस पच्चीस हजार साल पहले अपनी खेती की शुरुआत हुई, ठीक है। तो खेती की शुरुआत हुई तो वही बीज को क्या किया गया, उपयोग किया गया कि उसी जो औरतों ने जो छांटा था बीज, उसी को खेती में डाला गया। उसको अंग्रेजी भाषा में सेटलमेंट कहते हैं, है ना। खेती की प्रक्रिया शुरू हुई, खेती करने का रिवाज शुरू हुआ, है ना। वो उतने साल पहले, बीस पच्चीस हजार साल पहले जब शुरू हुआ तो बीज औरतों ने जो सिलेक्शन किया उसको बोया गया और उसमें पका पका। तो अब ऐसा हुआ कि धीरे धीरे शिकार से हट करके खेती में लोग व्यस्त होने लगे। क्यों खेती में व्यस्त हुए तो क्या हुआ कि थोड़ी थोड़ी बचत होने लगी। शिकार की चीज़ तो ऐसी थी कि आज लाओ ना आज खाओ, कल के लिए कई है नहीं, आखठी भी तो हती नहीं, है नहीं? तो कहाँ का था धोपाड़े सेकिन राखे, आ तो माणे से की सेकिन राखे, है कि नहीं? कोई दिन परोणा आवसे ती रांधीन खासू करे, सही के करे कि नहीं? हाँ, ऐसी बात। तो पहले तो आखठी भी नहीं हती, आखठी भी आया तो एगली अपन नो खेती की तर के खेती से लेके आगे की बात करेंगे, ठीक है? तो उसमें क्या हो गया, बचत होने लगा। जैसे पकता है तो का एक ही दिन में खवाई जाएगा, नहीं खवाए नहीं। अपन को साल भर भी के लिए अपन आज रखते हैं, पहले भले नहीं रखते होंगे, लेकिन आज तो साल भर के लिए अपन कोठी में, मुहटी में, सब में भर के रखते हैं, है कि नहीं? तो खेती में जब बचत होने लगा तो अब शिकार का धंधा कम होने लगा। एक जगह रह के खेती करना, और उसी द, उसी दरमियान क्या बोला, क्या करे उन लोगों ने, खेती करना है तो भाई हल कौन जोपेगा। पहले ऐसी लकड़ी का टेढ़ा ऐसा बना लेते हल जैसे ने, एक इंसान दो इंसान सामने खींचते और पीछे एक जन पकड़ के रखते, और ऐसे करके अभी भी तुअर उअर को तो ऐसे ओर ओरते हैं कि नहीं हैं, अभी भी मान ले जाए कि ओरते ओरते थोड़ी जगह रह गया तो कहाँ का था हल लावे, कहाँ का था पत्थर लावे, है कि नहीं? तो फिर उसलिए उसको क्या करते हैं, एक लकड़ी को टेढ़ा बना लेते हैं, ले खेच पूरा ऐसे करें शुरू हो जाते है कि नहीं? और करके थोड़ा जगह बचा रहता है उसमें। तो पहले पूरी जगह को ऐसे बोते थे वो, है ना, तो मुश्किल होता था। तब उनने क्या किया, ये जो गाय ढोर जिसको आज हम लोग गाय माता, बेल, डोबी, भैंस कह रहे ना, वो पहले जंग, जंगल के जानवर थे, छुट्टे, है ना, उनको कोई बांधते उनते नहीं थे, जानवर में ये भी जानवर शामिल थे, ठीक है। तो इन ये जानवर सुदे हैं, आज भी सुदा है कि नहीं, सीधा है, मतलब जिसको हम पाल सकते। तो मानव ने क्या किया कि उस खेती में खेती करने के लिए एक मदद चाहिए, तो उनने बैल को, गाय को सब अपने साथ रखा, पाला और उसको खेती में उपयोग किया। वहीं से खेती में ही उसको फिर एनिमल हस्बेंड्री कहते हैं अंग्रेजी में लोग, शहर वाले। पता है एनिमल हस्बेंड्री क्या है? एनिमल हस्बेंड्री <laughs> मतलब पशुओं का नियंत्रण, पशुओं को अपने कब्जे में किया। अभी हम मानव समाज में भी ऐसा होता है नहीं कि अब ये जो थोड़े पढ़े लिखे हैं, तेरा हस्बैंड कहाँ गया ऐसे बोलते हैं, तो वो वहीं से वो शब्द आया है। यहाँ तो ऐसे नहीं बोलते, लेकिन शहर में कहते हैं कि तुम्हारा हस्बैंड कहाँ गया, ऑफिस गया कि घर में है, ऐसा। तो वो हस्बैंड का मतलब क्या हो गया, पति का मतलब क्या हो गया, नियंत्रण करने वाला अपन को, है ना। अभी ये बात तो कोई बताएगा नहीं, है ना, लेकिन अपन ऐसी अंदाज ही लगा सकते हैं।
तो वो अपने अपना नियंत्रक बन गया उसी से। अभी वो एनिमल हस्बेंड्री का तो जमाना चला गया, अभी औरत हस्बेंड्री चल रहा है। <laughs> सही है कि नहीं? तो ऐसा हो गया और अपन को जो बोले वो करना पड़े। पांच बच्चा पैदा कर तो हो भाई पांच करें, है नहीं? चल खेत में जुपेरा दिन भर, दिन डूब से तीत आओ जे, आओ जे नहीं है। तो अभी दिन भर आखो धाड़ो खेत में काम करनो, ओ चक्कर आवे ते न तर प्यास लागे ते न कहीं भूख लागे ते, हैं। तो अभी करते करते अपनी आदत भी कैसी बन गई, ओ बाप रे मांदा नहीं हुए वहां तक काम करनो, ऐसा हो गया कि नहीं? बाहर असत काम करे, जब तक बीमार नहीं पड़े जब तक काम बंद ही नहीं करे। वो खेत घर में खाटली में पड़ जाए नहीं, जब उसका दूसरा मान से जो है ध्यान देता है कि यार आज डाहली क्यों सोई गई, आज इसको क्या हो गया, तब उसको भालते, पहले नहीं भालते। वो कहीं माथा दुख रहा है, कहीं चक्कर आ रहा है, तब कोई पूछते नहीं है ना। तो ऐसी स्थिति में हमको इन लोगों ने फंसा दिया। हम इस स्थिति में कैसे फंस गए? ऐसे फंस गए कि हमने भरोसा किया उनके ऊपर कि ये हमारा मदद करेगा। आज भी भरोसा ही करते कि हम मांदा पड़ेंगे तो ये आदमड़ा ले जाएगा वारू करने सुधारने, है नहीं? ये आदमी लोग हमको सुधारेंगे। अब आज भी ऐसे ही सोचते कि नहीं है? और पैसा तो किसके पास रहता है? उसके ही पास। चलो अपने को देते क्या पैसा रखने? अच्छा तुम बताओ, इतने में से किसके पास पैसा पेटाराम रहता है घर का? बताओ कौन इन पास रहे? तुम अतरा बायरा छे बीस पच्चीस, तुम्हारा घर में कौन पैसा रखे? हाँ कौन राखे? आदमी राखे। ले बोल बोल।
आदमी।
हाँ तो ऐसा शर्माओ गई जो सही से बोलना पड़े, कहे वो हमको फांसी थोड़ी टांगेगा कि टांगी दे से है नहीं टांगेगी। हाँ तो फिर तो आज भी हमारे हाथ में कुछ, हाँ ये बात।